से सब्सक्राइब करें अब में अधिए करेंगे और जैसे हमने रूफ बखरा बना लिए था तो इस कलास में में फ्लोर हिंग बना हो ठीक ना यह उससे पहले एक और काम कर लेते हैं सेडिया बना लेते हैं तो तक्रिवन सारी लेर्ज को सिवाए मैं मैप के तमाम लेर्ज को मैं hidden कर दूंगा ओल चला पहले मैं zero layer को एक्टिफ करता हूं पिर मैं roof को भी हाइड करता हूं तिक है यहां से उपर जाके यहां से मुड़ना है यहां से यहां से मुड़ना है यह आपकी मर्जी होती है यह उपर आप जिस तरीकी से बनाना चाहिए उस तरीकी से बना सकते हो मतलब आप यहां से दाखिल होना चाहते हो यहां से उतरना चाहते हो तो मेरे ख्याल में हम यहां से किस एक मिनट बॉक्स नहीं बी ओ और स्पेस बाउंडरी बी ओ स्पेस ओके पिक पॉइंट बता दे एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नौ दस वैसे काउंटेंग है मुझे कुछ करना नहीं मैं बिला वजे में काउंटेंग कर रहा था और स्पेस यह हमने बाउंडरी बना ल कि सुनाओ अब मजीद क्या करना होगा इसको जड़ा में ओर मेरे टिप्स थे ना उन्हें में डिलीट कर देता हूं क्योंकि वह दिस्ट्रबिंस पादा करेंगे से मारी सीडी में तमाम के तमाम में डिलीट कर देता हूं इस तरीके से ठीक है और यहां पर जो पटी इसे डिलीट कर देते हैं और और इसे भी डिलीट कर देते हैं है और इसके बाद मेरे खाल में यहां पे भी होनी चाहिए यह भी गया टिक है इसे भी डिलीट कर दें, select करते हुए एक मिनट इसे भी select कर लेते हैं और पिर उसके बाद इसे इस तरीके से select किया मैंने अच्छा मेरे खाल में यहाँ पर नहीं हो गया ठीक है जनाब, अच्छा यहाँ पर boundary बनी ही नहीं है इसके boundary से भी बन चुकी है और अच्छा सबसे मदेदार बात वह यह कि इसको भी दो boundary बनाना होगा बी ओ और स्पेस और पिक पॉइंट और यहाँ पर क्लिक करके स्पेस यह भी boundary उसके बाद obviously यह देखें यह जो हमारे पट्टी है थी नहीं हम डिलीट कर देते है एक्स्टा होगी न हमारे लिए सारी इस तरीके से अच्छा यहाँ पर नहीं आ रहे चलो त्रीक है होगी यह तक्रीपन तमाम हमारा अब मैं क्या करूँगा इन तमाम मेदियाश को मैं सेलेक लोगा और सेलेक करने के बाद मैं इसको एक्स की और स्पेस लगा डूँगा कितना उच्छा करूं मैं इस topics कितने कुछे करों, चौडाई में चलो मैंने लंबाई में तो मैंने चलो उनको कितना दे दिया था, जणाब करीबन 1-5 sitzt, अब उंचाई में ऐसे कर देता हूं, जणाब आप 7 फिट कर देते हैं, 7 इंच सही है इंटर चलेंजी, अब शुरू करते हैं ज़रा सा इसको, एक करके उपर लेके जाना, ठीक है ना, इसको इसको मैं क्लिक करूँगा और इसको मैं, अब बहुत असानी से मैं काम करूँगा, एम प्रेस किया, मूव पे क्लिक कर दूँगा 3D नी सिंपल मूव पे क्लिक कर, एक यहां पे क्लिक कर, इसको यह ले गया, और उसके बाद फिर इसको सेलेक करेंगे, और M प्रेस करके इंटर, बहुत सिंपल से स्टैप्स है ना, इसको इसको सेलेक कर लेते हैं, और M प्रेस किया, और इंटर, उसके बाद यहां पे क्लिक करते हैं और यहां तक ले आते हैं तो इसको सेलेक्ट करें एंप्रेस कर एंटर यह वाला पॉइंट ले इसको यहां ले आए ठीक है इस पेस लगा दें दोबारा मूव एक्टिव जाएगा अच्छा जना आपके पूरी बेस आ गई ना इस बेस को अठाकर यहां ले आते हैं उसके बाद अब यहां पर आजाते हैं इस तरह मैंने मूव किया इसको मैंने सेलेक्ट किया स्पेस लगा दिया एम और यहां पर क्लिक किया मैंने इस बेस के उपर लगा दिया ठीक है ना पॉइंट डू पॉइंट बहुत सिंपल है सिंपल है इसको सेलेक्ट करें स्पेस ल सिंपल कामन कर रहा है इसको सेपेस लगा दें और यहां पर क्लिक करके इसे यहां पर लगा देंगे इसको ठाके इसको मैं यहां से यहां ले जाता हूँ ठीक है अब देखें थोर सा क्रॉस में आगे लेकिन कोई मसला नहीं है हम यही पॉइंट इस लगाए मैंने यही वाला पॉइंट लगाउंगा यहां लगा दो ले जाके बहुत सिंपल से काम है इसको से लगाउंगा इस प कि इस पॉइंट को यहां लगाना था ना यहां पर लगाना होता ना तो एम इस पेस लगा के एम लगाया यहां पर क्लिक किया और यहां पर रख दिया आखरी पॉइंट पर लगाना होता ना तो इसको सेलेक करें इस पैस यहां पर क्लिक और यहां मिला दे अब सही है ठीक है अब थोड़ सा मूव भी आ रहा है अब आखरी पॉइंट ये वाला है आखरी नो कौंसी है ये वाली है ये वाली है ये वाली है ठीक है तो और आखरी element है इसको select कर लेता है space move का यहां क्लिक किया और मैंने यहां लगा दिया इदा ठीक है इस तरीके से यह हमने पूरे आखरी बना दिया ठीक है और इसके बाद अब अगर कुछ एक्स्टा होगा तो हम डिली भी कर सकते हैं मैं भी क्या करता हूं मैं दरसल रूफ को एक्टिव करता हूं वाल रूफ को मैंने विजिबल किया इसकेप की देखिए यहां पर आजेगी जरा देखिए बिलकुल मुनासिब साइज निकाला मैंने अगर उपर निच होगा तो हम इसको मैंनेज कर लेंगे लेकिन अब उपर जाने के लिए रस्ता तो मैं बनाए नहीं है रस्ता कैसे बन चलाता हूं आपको दूबारा रूफ को इन्वजिबल करते हैं और इस चेर्ज मेहीं रहते हैं और में इसको यह नहीं पर क्लिक करता हूं देखिए हमारे पास बास एक मस्ट्रा या भी स्केप करें पहले सेलेक्शन को भी आपर की बेसे से बेसेश थी नहीं जिस पर रखक क्या करेंगे देखें दुबारा मैं इसको बिल्कुल लेके आ गया हूँ दिल्कुल सिंपली और उसके बाद देखें में क्या करूंगा अभी में पूरा नीचे तक जा रहा है इस पेस अभी देखिएगा आप शेप त्यार हो गया गई थोड़ा सा आउट है मेरी खाल में यहां पे यह हां जी थोड़ी सी अब इसको बैलन्स कर लेंगे जहां से आउट है वहां से आउट है आप मिला दें और देखें कहीं से आउट अगर आइभन मैंने इसे चालीश फीट लगा Sow एंटर 40 देखिएच है यह क्या हुआ जनाब हमारी सीडें तक आफरी सीडें से है जो अन्सकूस त्टी को कर दिए दोबहरा रूफ की लियर को मैं थे लीयर को चैया है इन् exercise अनीब dosakन क्लाया है आट बीडिया मैंने क्या कि आ किय यह देखिए जितना एरिया बीच में आ रहा था वो रह गया और बाकी उसने इसे क्लियर कर दिया कि देखिए हमारे पास रूफ बनके आ गया उपर आने के रस्ता बनके आ गया इस तरह के देखिए आप हम पूरे हम रिलिंग बगार कुछ भी लगा सकते हैं किसी किसें की शेव हम लगा सकते हैं सो आ विश कि यहां तक जुकाम है वो आपको समझ में आया होगा था ठीक है ना अभी क्या करता हूं मैं अपने पूरी स्टेएर की लेट को चेंज कर देता हूं स्टेड का कलर यह मेरे पास इसको कर देता हूं कोई साभी जे दूंए फिलाल वक्ती तोर पर यह वाला कर देता हूं कुछ चेंज नदर आए बस पर ना और को इस तरीके से ठीक है बिलकुल लास्ट स्टेप पर आती है बिलकुल लास्ट कि साइजिंग कर खाया लखना बहु बलके इसको मैं क्या करता हूँ, simply मैं दिकर चीजों को अनेबिल कर देता हूँ इस विए रही है, स्टेर्स, रूफ उसके लावा वाल्स को एक्टिव कर देते हैं, ठीक है, 3D डोर, 2D, मिरर वगरा और मिरर को भी एक्टिव कर देते हैं, ठीक है ना, अब इस तरीके से, सो चीजों को मैंने और क्रम कर लिया कå सबर सब सभी चीज़ा है और सब चीज आजा बाग रूफ नहीं बढ़ करक्ए सब पहले मैं active कर देता हूँ zero layer को या active मैं कर देता हूँ walls को यह zero layer को active कर देने चले हैं वैसे activation का प्रब्म नहीं होगा हमें मैं stairs को disable करता हूँ और उसके बाद इसको यहां से लेकिए यहां तक मैं selection करूँगा इस तरीके से सेलेक्शन की दुबारा से यह दियान रखें कि ऊपर की साइट पर तो आपने वह रशन दान बगर बनाए वह तो भी कॉपी होने चाहिए सेलेक्शन मैंने चाहिए सीओ प्रेस करें इंटर कर दें पिक पॉइंट बता दें यह वाला अब उपर आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि कितना उपर रखना है तो मुश्किल हो जाएगी आपको बिल्कुल प्लेस नहीं मिलेगी तो अब यह काम करें तो उपर की तरफ औ आप नौ फेट नौ फेट नौ फेट का जो एक्चुल आपकी वाल्ट ती और नौ इंच जो आपकी छटे ती इंटर कर दें बिल्कुल प्लेस पर यह बनके आ जाएगा अब इक दफार मैं यहां पर आता हूं और रूफ को इन्विजिबल करता हूं तो देखिए देखिए बिल्कुल रूफ की प्लेस छोड़के बिल्कुल मुनासे प्लेस पर आ गया है देखिए आप यह रूफ की बीच में स्पेसिंग आ रही है तो यहां पर दुबारा आ जाए जारा रूफ को आप इनेविल करते हैं तो आप देखेंगे यहां पर खुब्सूरत से पैटरन के करते हैं रखते हैं इन्शालाथ अलाब सो मुझे जादत दीजिए अलाहाफिज